दोस्तों, अगर आप भी गलती से फ़ोन पे से या फिर गूगल पे से किसी को पैसा transfer कर रहे थे लेकिन किसी और के account में चला गया है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको मैं एक तरीका बताने वाला हूँ, उस तरीके से आप अपने पैसे को वापस ला सकते हैं अपने account में। तो चलिए video को शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको पता होगा सारी दुनिया डिजिटल हो चुकी है, जो भी कुछ लेन देन किया जा रहा है ऑनलाइन किया जा रहा है। ऐसे में दोस्तों क्या होता है कि कई बार गलती से मिस्टेक से किसी और के account में पैसा चला जाता है, तो फिर बाद में हम उस बंदे को कॉल करते हैं और बोलते हैं कि बाई मिस्टेक से आपके पास में कुछ पैसे आ गए हैं, उस पैसे को हमारे account में वापस कर दीजिए। बहुत ही कम होंगे जो आपका ईमानदारी से पैसा वापस कर देंगे, ज़्यादातर तो लोग खाने वाले ही होंगे। तुरंत दोस्तों वो बोलेंगे कि मेरे पास पैसा अभी नहीं आया है, या फिर दोस्तों आप सभी से बहस करके ये भी बोल सकते हैं कि आपको मैं बोला नहीं था पैसे डालने के लिए, आपने मेरे पास क्यों डाला है। तो दोस्तों आप सभी को घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने फ़ोन पे से या फिर गूगल पे से किसी को गलती से पैसा transfer कर दिया है तो दोस्तों आपको मैं जो तरीका बताने वाला हूँ उस तरीके को फॉलो करके आप अपने पैसे को रिटर्न करवा सकते हो। सबसे पहले दोस्तों आप सभी को अपना गूगल सर्च बार ओपन करना है और गूगल सर्च बार में आप सभी को टाइप करना है npci. जैसे दोस्तों npci लिखकर सर्च करेंगे तो फर्स्ट नंबर की वेबसाइट दिखाई दे रही है, इस वेबसाइट पर आपको क्लिक करना है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से भी इस वेबसाइट पर पहुंच सकते हैं। तो जब ये वेबसाइट ओपन होगा तो कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगा। यहाँ पर दोस्तों आप सभी को एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा कंज्यूमर का, साइड में दोस्तों प्लस का आइकॉन भी दिखाई दे रहा है, तो आपको प्लस के आइकॉन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप सभी के सामने कई सारे ऑप्शन निकल कर सामने आएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों हमें क्लिक करना है upi complaint पर। तो यहाँ पर मैं upi complaint पर क्लिक कर देता हूँ। upi complaint पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से ऑप्शन आएंगे। यहाँ पर दोस्तों आप सभी को थोड़ा सा स्क्रीन को इस तरह से ऊपर ले जाना है और यहाँ पर दोस्तों कई सारे ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि दोस्तों आप transaction के बारे में कंप्लेंट करना चाहते हैं, या फिर पिन के बारे में कंप्लेंट करना चाहते हैं, या फिर account के बारे में कंप्लेंट करना चाहते हैं, या फिर रजिस्ट्रेशन के बारे में कंप्लेंट करना चाहते हैं, या फिर एसएमएस के बारे में कंप्लेंट करना चाहते हैं, या फिर दोस्तों आप सभी लॉगिन के बारे में कंप्लेंट करना चाहते हैं, या फिर अदर किसी चीज़ के लिए आप सभी कंप्लेंट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों कई सारे ऑप्शन मिल जाते हैं आपको। यहाँ पर दोस्तों हमें क्या करना है, हमें जो है transaction की complaint करना है, क्योंकि हमने गलती से किसी के account में पैसा भेजा है, उन पैसों को हमें वापस लाना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, transaction पर क्लिक करेंगे। जैसे हमने transaction पर क्लिक किया तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। इस फॉर्म को आपको पूरा फिलअप करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आप सभी को फर्स्ट नंबर पर नेचर ऑफ transaction का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप सभी के सामने दो ऑप्शन निकल कर सामने आएंगे, जैसे कि दोस्तों पर्सन टू पर्सन और पर्सन टू मर्चेंट। अब यहाँ पर दोस्तों आप सभी को यह समझना है, पर्सन टू पर्सन का मतलब ये होता है कि आप अपने भाई को, बहन को या फिर दोस्त को, फ्रेंड को, किसी को भी आप पैसा भेज रहे थे, गलती से किसी और के account में चला गया है, तो आप सभी को पर्सन टू पर्सन पर टिक करना है। या फिर दोस्तों अगर आप किसी दुकानदार को पैसा कर रहे थे या फिर किसी कंपनी को पैसा transfer कर रहे थे लेकिन किसी और के account में चला गया है, तो दोस्तों आप सभी यहाँ पर्सन टू मर्चेंट पर आप सभी को क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं क्या करता हूँ, पर्सन टू पर्सन पर मैं टिक कर लेता हूँ। इस तरह से आप सभी को पर्सन टू पर्सन पर टिक करना है। उसके बाद दोस्तों सेलेक्ट इशू टाइप का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर दोस्तों आप सभी से पूछ रहा है आप सभी का प्रॉब्लम क्या है, जैसे कि दोस्तों अमाउंट डेबिट हो चुका है लेकिन दोस्तों जिसको आपने भेजा उसके पास में नहीं पहुंचा है। और यहाँ पर दोस्तों दूसरे नंबर पर transaction fail but amount debit. यहाँ पर दोस्तों तीसरे नंबर पर आप सभी को ऑप्शन दिखाई दे रहा है incorrectly transfer to any other account. इसको दोस्तों आप सभी को यहाँ से सेलेक्ट करना है, क्योंकि दोस्तों हमने गलती से किसी और account में पैसा transfer कर दिया तो उसके लिए दोस्तों हमें यहाँ से इसको सेलेक्ट कर लेना है।
उसके बाद तीसरे नंबर पर दोस्तों आप सभी को यहाँ पर कमेंट भी करना है, आपके साथ क्या क्या प्रॉब्लम हुआ, क्या क्या दिक्कत हुई, क्या क्या आपने किया था, किसको पैसा भेजना चाह रहे थे लेकिन गलती से हो गया, वो दोस्तों 500 लेटर में आप सभी को यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपकी ट्रांजैक्शन आईडी पूछा जा रहा है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना, अपना ट्रांजैक्शन आईडी डालना है। ट्रांजैक्शन आईडी आपका कुछ इस तरह से होगा, एक सात आठ नौ करके। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी देख सकते हैं ट्रांजैक्शन आईडी ये है। इस तरह से दोस्तों आपका भी ट्रांजैक्शन आईडी होगा, उस आईडी को आपको लाकर यहाँ ट्रांजैक्शन आईडी वाले बॉक्स में डाल देना है। उसके बाद दोस्तों नीचे आप सभी को बैंक नेम सेलेक्ट करने के लिए बोलेगा, तो आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना बैंक नेम पर। और दोस्तों जो बैंक आपका है उस बैंक को आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप सभी को यूपीआई आईडी डालना है। यहाँ पर दोस्तों काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि यूपीआई आईडी किसका देना है। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर आपको अपना यूपीआई आईडी देना है, ना कि दोस्तों जिसके पास आपने गलती से पैसा भेजा है उसका यूपीआई आईडी आपको यहाँ पर नहीं देना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपना यूपीआई आईडी डाल देना है। उसके बाद दोस्तों आपका अमाउंट क्या था, कितना पैसा आपने गलती से भेजा है, उसे दोस्तों आप सभी को यहाँ पर ऐड कर देना है। इस तरह से दोस्तों आप सभी को अमाउंट ऐड कर देना है। अमाउंट के बाद में दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन आता है डेट ऑफ transaction. अब यहाँ पर दोस्तों वो डेट भी डालनी है जिस डेट को आपने transaction किया था। तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी देख सकते हैं, यहाँ पर आप सभी को देखने को मिल जाएगा ट्रांजैक्शन स्लिप में। यहाँ पर दोस्तों आप सभी को डेट भी देखने को मिल जाएगा, तो इस डेट को आपको लाकर यहाँ पर डाल देना है। डेट डालने के बाद में दोस्तों अगर आपके पास ईमेल आईडी है तो आपको ईमेल आईडी भी डाल देना है। ईमेल आईडी डालने के बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर भी डाल देना है। उसके बाद दोस्तों लास्ट में आता है बैंक स्टेटमेंट। आपको क्या करना है दोस्तों, दो एमबी का एक पीडीएफ फाइल बनाना है बैंक स्टेटमेंट का। उसे दोस्तों आप सभी को यहाँ पर अपलोड करना चूज फाइल पर क्लिक करके। ध्यान दें दोस्तों आप सभी का जेपीजी में होना चाहिए पीडीएफ फाइल। उसके बाद दोस्तों आप सभी को पीडीएफ फाइल अपलोड करने के बाद में सीधा सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप सबमिट में क्लिक करेंगे उसके पाँच दिन के बाद में दोस्तों आप सभी का पैसा आपके account में दोबारा से वापस आ जाएगा, अगर आपने गलती से किसी के account में transfer किया है तो। तो इस तरह से दोस्तों आप सभी को कंप्लेन करना होता है अगर आपने गलती से किसी के account में पैसा transfer कर दिया है फ़ोन पे से या फिर गूगल पे से या फिर पेटीएम से। तो दोस्तों आप सभी इस तरीके से कंप्लेन करेंगे तो क्या होगा दोस्तों, npci जो है इसे चेक करेगी, क्योंकि दोस्तों जितना भी transaction इधर उधर होता है पैसा यही देखती है, यही कंपनी देखती है। तो ये दोस्तों सारा कुछ देखने के बाद में दोस्तों आपके पैसे को पाँच दिन के अंदर वापस कर देगी। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे हो तो वीडियो को लाइक करना, क्योंकि दोस्तों यार वीडियो बनाने में बहुत टाइम लगता है। वीडियो को लाइक करना दोस्तों, इस वीडियो को शेयर करना, ताकि इस तरीके का वीडियो मैं आप सभी के लिए बनाता रहूँ। तो बस मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो। नमस्कार, गुड बाय, जय हिंद।